तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीएसएफ के बारे में, जिसमें कि यहाँ पे बीएसएफ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन से वैकेंसी जारी कर दी गई है, जिसमें कि यहाँ पे एएसआई, हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है। तो इस वीडियो में आप लोग बताऊंगा कैसे आपको इसका फॉर्म फिलअप करना होगा, कितनी वैकेंसी जारी की गई पोस्ट के अनुसार, कितना क्वालिफिकेशन होगा तो आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। सभी जानकारियां मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं, तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा। और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसमें जो यहाँ पे नोटिफिकेशन जारी किया गया, ऑफिशियल नोटिफिकेशन से यहाँ वैकेंसी जारी की गई, जो कि यहाँ पे ग्रुप सी के पदों के लिए वैकेंसी जारी की गई है। और इसमें जो कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों ही कैंडिडेट फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद नीचे यहाँ पे वैकेंसी का डिटेल दिया गया है पोस्ट के अनुसार, जिसमें कि यहाँ पे नंबर वन में दिया गया इसमें A S I draughtsman grade third के लिए, और इसमें जो वैकेंसी यहाँ पे दी गई टोटल एक वैकेंसी है। इसके बाद दिया गया इसमें हेड कांस्टेबल कारपेंटर के लिए, जो कि यहाँ पे चार वैकेंसी है। और इसके बाद दिया गया इसमें हेड कांस्टेबल प्लम्बर के लिए, जो कि यहाँ पे दो वैकेंसी दी गई है। और इसके बाद दिया गया इसमें कांस्टेबल जो कि यहाँ पे सेवरमैन के लिए वैकेंसी दी गई, जो कि यहाँ पे दो वैकेंसी है। इसके बाद दिया गया इसमें कांस्टेबल जनरेटर ऑपरेटर के लिए, जो कि यहाँ पे चौबीस वैकेंसी है। और इसके बाद दिया गया इसमें कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक के लिए, जो कि यहाँ पे अट्ठाईस वैकेंसी है। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे दिया गया इसमें कांस्टेबल लाइनमैन के लिए, जो कि यहाँ पे ग्यारह वैकेंसी दी गई है। और इसके बाद बीच में यहाँ पे कैटेगरी वाइज भी वैकेंसी दी गई है, आप अपने कैटेगरी के अनुसार वैकेंसी को चेक कर सकते हैं। और इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं जो कैंडिडेट यहाँ पे ई एस एम है, यानी जो भूतपूर्व सैनिक हैं, उनके लिए यहाँ पे रिजर्व की गई अलग से वैकेंसी। और जो वुमेन कैंडिडेट हैं यानी फीमेल कैंडिडेट हैं, उनके लिए भी यहाँ पे वैकेंसी रिजर्व की गई, जो कि यहाँ पे फीमेल के लिए केवल यहाँ पे कांस्टेबल में ही वैकेंसी रिजर्व की गई है। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं तो यहाँ पे आप कांस्टेबल में ही अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया इसमें जो आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा, केवल आप इसमें ऑनलाइन मोड से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। तो जैसे इसका ऑनलाइन आवेदन स्टार्ट होगा मैं आप लोगों को बताऊंगा भी कैसे आप इसका ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें स्टार्टिंग डेट के लिए यहाँ पे जानकारी दी गई है। तो इसका जो स्टार्ट होगा फॉर्म फिलअप करना, जब यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा इस वैकेंसी के बारे में, इसके बाद से स्टार्ट होगा फॉर्म फिलअप करना। और जो लास्ट डेट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए, आप इसमें पैंतालीस दिनों तक फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यानी जिस डेट को यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ जारी किया जाएगा उससे आपको पैंतालीस दिन कैलकुलेट करना होगा और जो डेट आएगा वही डेट होगा लास्ट डेट फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे बताया गया जो आपको अपना एज भी कैलकुलेट करना होगा, एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से आपको अपना एज कैलकुलेट करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे पोस्ट के अनुसार क्वालिफिकेशन दिया गया, इतना आपके पास क्वालिफिकेशन होगा तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। जिसमें कि पहले यहाँ पे दिया गया इसमें ए एस I draughtsman के लिए, तो इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन होगा, जिसमें कि यहाँ पे दिया गया एसेंशियल क्वालिफिकेशन जो कि यहाँ पे दिया गया आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास ड्राफ्टमैन सिविल में आपके पास I T I का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो आप इसे फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके पास I T I नहीं होगा तो आपके पास डिप्लोमा होगा सिविल में, तो भी आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया इसमें हेड कांस्टेबल कारपेंटर के लिए, तो इसमें जो आपके पास क्वालिफिकेशन यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे दिया गया इसमें आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास I T I का सर्टिफिकेट होना चाहिए कारपेंटर में, तो आप इसमें कारपेंटर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास I T I नहीं होता है तो आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस होगा कारपेंटर में, तो भी आप इसमें हेड कांस्टेबल कारपेंटर के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया इसमें हेड कांस्टेबल प्लम्बर के लिए, तो इसके लिए भी आपके पास सेमी क्वालिफिकेशन होना चाहिए, आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास I T I होगा प्लम्बर में, तो आप इसे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अगर आपके पास I T I नहीं होगा प्लम्बर में तो आपके पास तीन वर्ष का एक्सपीरियंस होगा प्लम्बर में, तो भी आप इसमें फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नंबर फोर में यहाँ पे दिया गया इसमें कांस्टेबल सेवरमैन के लिए, जो कि यहाँ पे इसमें जो आपके पास क्वालिफिकेशन दिया गया आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास मेंटेनेंस का एक्सपीरियंस होना चाहिए सेवरेज में, तो आप यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। और इसके बाद नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया इसमें कांस्टेबल GENERATOR OPERATOR के लिए, तो इसमें जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास I T I होना चाहिए, जिसमें कि यहाँ पे देखिए इसमें इलेक्ट्रीशियन में, वायरमैन में, डीजल या मोटर मैकेनिक में, जो कि यहाँ पे I T I होना चाहिए, प्लस आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तो ये आप इसमें कांस्टेबल GENERATOR OPERATOR के लिए अप्लाई कर सकते हैं। और इसके बाद नंबर सिक्स में दिया कि इसमें कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक के लिए, तो इसमें जो आपके पास क्वालिफिकेशन होगा आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास I T I का सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो कि यहाँ पे दिया इसमें डीजल या मोटर मैकेनिक में आपके पास I T I का सर्टिफिकेट होना चाहिए, प्लस आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तो ही आप इसमें कांस्टेबल जनरेटर मैकेनिक के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे देखिए इसमें कांस्टेबल लाइनमैन के लिए, तो इसके लिए आपके पास जो क्वालिफिकेशन होगा आप इसमें दसवीं पास होने चाहिए, प्लस आपके पास I T I होगा, जो कि यहाँ पे देखिए इसमें इलेक्ट्रिकल वायरमैन में या तो लाइनमैन में, प्लस आपके पास थ्री ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, तो ये आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया एज लिमिट फॉर्म को फिलअप करने के लिए, जो कि यहाँ पे सभी पोस्ट के लिए सेम ही दिया गया। इसमें जो आपका एज लिमिट होगा मिनिमम जो एज होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए अठारह वर्ष होगा, और जो मैक्सिमम एज होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए पच्चीस ईयर का एज लिमिट होगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए, जो कि यहाँ पे देखिए इसमें एप्लीकेशन फॉर्म का जो क्लोजिंग डेट होगा उससे आपको अपना एज कैलकुलेट करना होगा। और इसके बाद नीचे यहाँ पे दिया गया और जो डिटेल यहाँ पे आपको बताया जाएगा, जो कि यहाँ पे अपर एज लिमिट यानी जो एज में छूट आपको मिलेगा गवर्नमेंट के रूल के अनुसार, जो कि यहाँ पे ओ बी सी को तीन वर्ष और एस सी एस टी को यहाँ पे पाँच वर्ष का छूट दिया जाएगा फॉर्म को फिलअप करने के लिए। और इसके बाद नीचे आपको बताया गया है और जो जानकारी आपको मिल पाएगी जब यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज में नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। इसके बाद से आपको जानकारी मिल पाएगी, जिसमें कि आपको जानकारी मिलेगी आपको यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने के लिए कितना फीस देना होगा, सिलेक्शन कैसे कराया जाएगा, फिजिकल या मेडिकल कैसे आपका होगा, सभी जानकारियाँ आप लोगों को फुल नोटिफिकेशन में मिल जाएगी। तो जैसे इसका फुल नोटिफिकेशन जारी होता है तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे आपका यहाँ पे एग्जामिनेशन होगा, फिजिकल कैसे कराया जाएगा, क्या आपको इसमें फॉर्म को फिलअप करने के लिए फ़ीस देना होगा कि नहीं देना होगा, सभी जानकारियाँ मैं आप लोगों को जैसे फुल नोटिफिकेशन जारी होगा ऑफिशियल वेबसाइट पे मैं आप लोगों को जानकारी दे दूंगा। अदर कोई जानकारी चाहिए तो आप नीचे कमेंट से कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको जानकारी दे दूंगा। और अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं तो लाइक कर दीजिए और अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए। और भी फ्रेंड्स को जानकारी हो कि बीएसएफ में यहाँ पे एएसआई, हेड कांस्टेबल और कांस्टेबल के पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी की गई है और वो भी फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो फिलअप कर सकते हैं। और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट पर भी जा सकते हैं, जो कि यहाँ पे नौकरी न्यू डॉट इन पर जा करके अधिक जानकारी को चेक कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।